नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand विधानसभा का विशेष सत्र पक्ष विपक्ष के लिए होगा खास। सियासी संकट के बीच Jharkhand विधानसभा का विशेष सत्र 11 नवंबर को होगा। Hemant सरकार द्वारा अचानक बुलाई गई इस विशेष सत्र में उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान आधारित स्थानीय नीति संबंधी विधेयक को पारित कराया जाएगा। इसको लेकर सियासत शुरू हो गई है। विशेष सत्र से ठीक एक दिन पहले 10 नवंबर को सत्ता पक्ष और विपक्ष ने विधायक दल की बैठक बुलाई है, जिसमें रणनीति तय की जाएगी। बता दें, Jharkhand विधानसभा के विशेष सत्र में Jharkhand में पदों एवं सेवाओं की रिक्तियों में आरक्षण वृद्धि संबंधी विधेयक को भी सदन में रखा जाएगा। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन की उपस्थिति में होने वाला यह विशेष सत्र हंगामेदार होने के आसार हैं। सदन में एक बार फिर सत्ता पक्ष और विपक्ष आमने सामने होंगे। इधर विशेष सत्र को लेकर विधानसभा में तैयारी शुरू हो गई है। विशेष सत्र को लेकर स्पीकर रविंद्रनाथ महतो ने कहा है कि सदन की कार्यवाही तय समय पर शुरू होगी, जिसमें दोनों विधेयक पर सदन में चर्चा होगी। Jharkhand में भाजपा और झामुमो में ट्विटर वार। अवैध खनन मामले में सीएम Hemant सोरेन को ईडी की ओर से समन भेजे जाने के बाद से Jharkhand का सियासी पारा चढ़ा हुआ है। सत्ता पक्ष और विपक्ष के बीच खींचातानी चल रही है। खुद को सही साबित करने के लिए सोशल मीडिया का जोर शोर से इस्तेमाल भी हो रहा है। बता दें, बीजेपी नेता बाबूलाल मरांडी ने एक आदिवासी बच्चे को घर में बंधुआ बनाकर गर्म लोहे से दागने वाली घटना का जिक्र कर एक तरफ सीएम के प्रति आभार जताया, क्योंकि उन्होंने कार्रवाई का आदेश दिया था। दूसरी तरफ सीएम पर चुटकी भी ली है। बाबूलाल मरांडी ने लिखा है कि अगर आपने साहेबगंज खनन घोटाला, जहाज डूबने, Ranchi देवघर में हुए बड़े पैमाने पर जमीन घोटाले समेत समय समय पर लाए गए कुछ विषयों पर संज्ञान लिया होता तो शायद आगे कुआं और पीछे खाई वाली बुरी हालत नहीं होती। मुख्यमंत्री को समन मामले में यूपीए का हल्ला बोल। Jharkhand में अवैध खनन मामले में प्रवर्तन निदेशालय की ओर से मुख्यमंत्री Hemant सोरेन को समन देने के बाद शनिवार को यूपीए शक्ति प्रदर्शन कर रहा है। इसको लेकर तीनों घटक दल Jharkhand मुक्ति मोर्चा, कांग्रेस और राष्ट्रीय जनता दल केंद्र सरकार के खिलाफ राज्यव्यापी धरना प्रदर्शन दे रहे हैं। बता दें, Ranchi में जाकिर हुसैन पार्क के पास राज्यसभा सांसद महुआ मांझी ने कहा है कि लगातार Jharkhand की लोकप्रिय सरकार को अस्थिर करने में लगी है। उन्होंने सवालिया लहजे में कहा है कि सारी कार्रवाई भाजपा की नीतियों का विरोध करने वाले दलों के नेताओं के खिलाफ ही केंद्रीय एजेंसियां क्यों करती है। धनबाद में खेलों का महाकुंभ प्रारंभ। धनबाद में आज से 7 नवंबर तक 3000 से अधिक खिलाड़ियों का जुटान होगा। DAV national zonal sport meet में राज्य के चौहत्तर डीएवी स्कूलों के 3000 खिलाड़ी विभिन्न खेल प्रतियोगिताओं में अपना दम दिखाएंगे।
इस बार इसकी मेजबानी डीएवी पब्लिक स्कूल कोयला नगर को मिली है और सबसे अधिक खेल यहीं होंगे। यहाँ कुल 10 खेल प्रतियोगिताएं होंगी और इसमें ग्यारह सौ सैंतीस लड़के लड़कियां शामिल होंगे। एथलेटिक्स में सबसे अधिक 336 खिलाड़ी शामिल होंगे। वहीं सबसे कम 20 खिलाड़ी जिम्नास्टिक में शामिल होंगे। बता दें, आज सुबह साढ़े दस बजे बतौर मुख्य अतिथि डीएवी सीएमसी नई दिल्ली के निदेशक जेपी सूर ने स्पोर्ट मीट का उद्घाटन किया। बिजली बिल दस हजार के पार रहने पर कटेगा कनेक्शन। Jharkhand बिजली वितरण निगम लिमिटेड अब एक बार फिर बकायेदारों पर शिकंजा कसने की तैयारी में है। इसको लेकर दस हजार से अधिक का बिल बकाया रखने वाले बकायेदारों की लिस्ट तैयार की जा रही है। विभाग के कार्यपालक अभियंता शैलेंद्र भूषण तिवारी ने बताया है कि विद्युत प्रमंडल धनबाद के तहत दस हजार रुपये से अधिक बिल बकाया रखने वालों की संख्या बारह हजार है। इन उपभोक्ताओं के घरों व प्रतिष्ठानों का बिजली कनेक्शन काटने का आदेश मुख्यालय Ranchi से है। ऐसे उपभोक्ताओं के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने का भी निर्देश है। इसके अलावा कई ऐसे भी बकायेदार हैं जो तीन माह से अधिक बिजली बिल पेंडिंग रखे हुए हैं। ऐसे उपभोक्ताओं पर भी कार्रवाई करने का आदेश मिला हुआ है। चंद्र ग्रहण 8 नवंबर को 8 नवंबर को चंद्र ग्रहण लग रहा है। यह इस साल का आखिरी ग्रहण होगा। चंद्र ग्रहण को भारत के कई हिस्सों से देखा जा सकेगा। बता दें, भारतीय समयानुसार चंद्र ग्रहण 8 नवंबर को शाम पाँच बजकर आठ मिनट से शुरू होगा और शाम छः बजकर अठारह मिनट पर खत्म होगा। पूर्वोत्तर के राज्यों में ही पूर्ण चंद्र ग्रहण दिखाई देगा। शेष भागों में आंशिक चंद्र ग्रहण ही दिखाई देगा। आचार्य प्रवण मिश्रा बताते हैं कि मंदिरों के कपाट प्रातः आठ बजकर नौ मिनट से ग्रहण के सूतक से शाम छः बजकर अठारह मिनट तक बंद रहेंगे। इसलिए कार्तिक माह स्नान कथाओं और यज्ञ अनुष्ठानों का समापन भोग सोमवार 8 नवंबर प्रातः 8 बजे से पूर्व होगा। कार्तिक पूर्णिमा व्रत प्रदोष काल व्यापिनी पूर्णिमा को 7 नवंबर को होगा। ऋषिकेश पंचांग के अनुसार पूर्णिमा तिथि का प्रारंभ 7 नवंबर को संध्या तीन बजकर उनचास मिनट पर होगा। मंत्री बन्ना गुप्ता एक्शन मोड में, मरीजों से पैसा लेने वाला डॉक्टर सस्पेंड। Jharkhand के सबसे बड़े अस्पताल रिम्स की व्यवस्था दुरुस्त करने का प्रयास शुरू कर दिया गया है। स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता खुद शुक्रवार को एक्शन मोड में नजर आए। उन्होंने दो डॉक्टरों पर गलत कार्य करने को लेकर कड़ी कार्रवाई की है, जिसमें सीटीवीएस विभाग के सह प्राध्यापक डॉक्टर राकेश कुमार चौधरी को मरीज से बीस हजार रुपये लेने के आरोप पर निलंबित कर दिया, जबकि कार्डियोलॉजी विभाग के एचओडी डॉक्टर प्रकाश को शोकॉज किया गया है और एक माह का वेतन रोक दिया गया है। मंत्री बन्ना गुप्ता ने सभी डॉक्टरों को स्पष्ट कहा है कि वे अपनी मर्यादा में रहकर काम करें, आपसी लड़ाई में मरीजों का इलाज प्रभावित न हो। इससे पहले उन्होंने बताया कि पाँच प्रतिशत वरीय चिकित्सकों की वजह से रिम्स का नाम बदनाम हो रहा है।
Hemant को सरजू की चुनौती, एफआईआर कर जांच करा लीजिए। जमशेदपुर पूर्व के विधायक सरजू राय के खिलाफ प्रारंभिक जांच दर्ज करने संबंधी एंटी करप्शन ब्यूरो के आदेश पर राजनीतिक सरगर्मी चढ़ गई है। सरजू राय ने इसे लेकर सरकार को चुनौती दी है। उन्होंने कहा है कि प्रारंभिक जांच की बजाय सीधे एफआईआर दर्ज कर पंद्रह दिनों में जांच करा ली जाए, वे इसके लिए तैयार हैं। उन्होंने ट्वीट कर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को निशाने पर लिया है। सरजू राय ने लिखा है, हेमंत सोरेन की एसीबी ने मेरी जांच के लिए पीई दर्ज करने की अनुमति मांगा है। पीई क्यों, सीधे एफआईआर कर पंद्रह दिन में मामला निपटा दीजिए। होटवार के बैरक ग्यारह ए और ग्यारह बी को भी सुकून मिलेगा, जिन्होंने 2015-19 और 2020-22 के कारनामों को भ्रष्टाचार के फेविकोल से चिपका कर नई जुगल जोड़ी बनाई है। पलामू में कांग्रेस का भारत जोड़ो यात्रा। कांग्रेस पार्टी ने Jharkhand के पलामू में भारत जोड़ो यात्रा निकाली है। पूर्व केंद्रीय मंत्री और वरिष्ठ कांग्रेस नेता सुबोधकांत सहाय ने शुक्रवार को कहा है कि राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा से तय हो गया है कि देश बदलाव चाहता है, इस बार बदलाव होकर रहेगा। वहीं Jharkhand प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने कहा है कि राहुल गांधी देश का भविष्य हैं। भारत जोड़ो यात्रा के माध्यम से उन्होंने साबित कर दिया है कि उनमें नेतृत्व की क्षमता है। पलामू के प्रमंडलीय मुख्यालय मेदिनीनगर में शनिवार को कांग्रेस ने भारत जोड़ो यात्रा निकाली। जीएलए कॉलेज मैदान से टाउन हॉल तक निकाली गई इस पद यात्रा में Jharkhand प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष राजेश ठाकुर, भारत जोड़ो यात्रा के Jharkhand के कोऑर्डिनेटर एवं पूर्व केंद्रीय मंत्री सुबोधकांत सहाय, Jharkhand प्रदेश कांग्रेस कमेटी के नेता पलामू जोन के कोऑर्डिनेटर भीम कुमार शामिल थे। जेबीवीएनएल का 28 करोड़ बाकी, बिजली कटौती जारी। Jharkhand बिजली वितरण निगम लिमिटेड पर पीक आवर में अतिरिक्त बिजली खरीदने को लेकर लगी रोक अब भी जारी है। हालांकि जेबीवीएनएल ने बकाया का कुल अठासी करोड़ रुपए में से 60 करोड़ रुपए का भुगतान कर दिया है। अब 28 करोड़ रुपए बकाया है। इस कारण भी पीक आवर में अतिरिक्त बिजली खरीद पर रोक जारी है। नतीजतन रोजाना पीक आवर शाम पाँच बजे से रात दस बजे तक का है। राज्य के सभी हिस्सों में लोड शेडिंग की जा रही है। गौरतलब है कि करेंट बिल के भुगतान में 45 दिनों की देरी होने पर केंद्र सरकार इलेक्ट्रिसिटी रूल्स 2022 के तहत अतिरिक्त बिजली खरीद पर रोक लगा देती है। विधायकों के घर 30 घंटे से अधिक की छापेमारी से भड़का झामुमो। Jharkhand में एक ओर बेरमो, dumka, गोड्डा समेत अन्य ठिकानों पर 30 घंटे से अधिक समय से आयकर विभाग की छापेमारी जारी है। वहीं दूसरी ओर राजनीतिक गतिविधियां की स्थिति उत्पन्न हो चुकी है। पूरे राज्य में झामुमो के नेता कार्यकर्ता केंद्र की भाजपा नीत सरकार के खिलाफ आज सुबह से ही धरना पर हैं। राज्य के मंत्री और विधायकों ने आयकर और ईडी की कार्रवाई के विरोध में भाजपा को जवाब देने के लिए आर्थिक नाकेबंदी तक की चेतावनी दे दी है। बता दें, dumka में झामुमो के नेताओं और कार्यकर्ताओं ने केंद्र सरकार के विरोध में शिकारीपाड़ा विधायक नलिन सोरेन की अगुवाई में पुराने समाहरणालय परिसर में धरना दिया। वहीं दोपहर बाद सभा को संबोधित करते हुए विधायक ने कहा है कि अगर भाजपा को जवाब देने की जरूरत पड़ती है तो आर्थिक नाकेबंदी तक की जाएगी।
Jharkhand में सबसे ज़्यादा धनबाद से गुजरात भेजे गए हृदय रोगी। धनबाद के 26 हृदय रोगियों का Jharkhand सरकार के सहयोग से श्री साई अस्पताल राजकोट गुजरात में निःशुल्क ऑपरेशन होगा। तीन और चार नवंबर को Ranchi के रिम्स में आयोजित मेगा हृदय जांच कैंप में धनबाद से सबसे ज़्यादा हृदय रोगी इलाज के लिए भेजे गए। बता दें, धनबाद से कुल 105 मरीजों को हृदय जांच के लिए रिम्स भेजा गया। यहां पर श्री साई अस्पताल के हृदय रोग विशेषज्ञों ने 26 मरीजों के दिल के ऑपरेशन की जरूरत बताई। लिस्ट में 18 वर्ष से कम उम्र के 14 बच्चे भी शामिल हैं। जिले के civil surgeon doctor Alok Vishwakarma ने बताया कि धनबाद में सबसे ज़्यादा मरीज चिन्हित किए गए हैं। धन्यवाद।
यदि।
आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.